आर्मान ने तुम्हें बेचम? अर्मान ने जुरूर तुम से कहा होगा कि ये बड़ी काबिल वकील है काबिल होती तो इसके पास सर चुपाने के जगह होती है यह तो हमारे बंगलो के आउट हास में पड़ी रहती है मेरी तरफ से आप पर कोई दबाफ नहीं है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं आपका केस लड़ू तो कोट नंबर चार के बाहर आ जाएगे यह आप से वहीन मिलोगी तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है अभीरा? मेरा हाथ छोड़ो अर्मान पोदार अभीरा शर्मा नॉट हैपनिग मुझे तुमसे कोई बात नहीं कर तुम्हें बात करनी होगी परना हमारे बीच की गलत पहनिया कैसे दूर होगी यार प्लीज मुझे बात करो क्यों करूँ? हम दस महिने साथ थे तब तुम मेरे सवालों से भागते रहे तब तुमने कुछ नहीं कहा तो आप मुझे कुछ नहीं सुना तो क्या सारी सिंदगी दर्द का दामन थाम के जी होगी? क्या करो? और क्या करो? जब किसमत में मेरी सिंदगी में दर्द ही लिखा है तुमसे तो मैं लड़ भी लूँगी अपनी किसमत जी कैसे लड़ो मैं इतनी खूशिश करती हूँ लेकिन तरवी मैं तुमसे नफरत नहीं कर पाती है मैं तुम्हारे साथ होती हूँ तब भी दुखी होती हूँ तुम्हारे बिना होती हूँ तब भी दुखी होती हूँ कि हमेरी जिंदगे में आप सिर्फ दुखी लेका हैं कभी खुशी नहीं आएगी तुम्हारी लाइफ में खुशी आएंगी मैं लेक्या हूंगा ये प्रॉमिस बस तू हमेशा ऐसे ही मेरे पास रहना मैं किसी कम को तुम्हें छूने भी नहीं दूँगा वादा वही करो जो निभापा और ये वादा तुमने भाणी पाओ कि मैंने अपनी संदगी में सबसे ज़्यादा प्यार से दो लोगों से किया एक ममा और दूसरे तुम ममा को तुम उचसे किस्मत ने चीन लिया लेकिन तुम तुम तो अपनी मर्जी से मुझ से दूर चले गए अर्मान प्यार करने वाले दिल नहीं तोड़ते लेकिन तुमने तो जान बूचकर मेरा दिल तोड़ा है किसमत ने हमारी लव स्टोरी में है अभी एंटिंग लिखी ने तुम एलेकूंगा संद्की में चितनी भी मुश्किन आया है जितने भी तुक दरदा है मैं हमेशा तुमें चुनूँगा आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगीगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें स्टापलस यूटूब पेज को